इस PDF का पास्वर्ड इस विडियो के अंत में दिया गया है तथा ये डिस्क्रिप्शन में दिये गए टेलिग्राम ग्रूप और वाट्स आप चैनल में मिलेंगी जिसे आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके जॉइन कर सकते हैं एक, पृत्वी की गती, अर्थ्स मोशन, पृत्वी की दो प्रमुख गतियां होती हैं, घूर्णन, रोटेशन, पृत्वी अपनी धूरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर 24 घंटे में एक चक्कर पूरा करती हैं, इस गती के कारण दिन और रात होते हैं, पृत्वी का घूर् के कारण रितूं में परिवर्तन होता है, सूर्य के चारों और परिक्रमन करते समय पृत्वी का जुकाव, आक्सियल टिल्ट, मौसम परिवर्तन का मुख्य कारण है, दो, जवार भाटा, टाइज, जवार और भाटा, समुद्र की सता के जल के उत्थान और अवतरन को कहते ह यहां चंद्रमा और सूर्य के गुरुत्वाकर्शन बल के कारण होता है, जवार, हाई टाइड, जब समुद्र का जल उठता है, भाटा, लो टाइड, जब समुद्र का जल गिरता है, जवार भाटा के कारण, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्शन बल, सूर्य का गुरुत्व सूर्य ग्रहन और चंद्र ग्रहन, सोलर एंड लूना एकलिप्सिस, सूर्य ग्रहन, सोलर एकलीप्स, जब चंद्रमा सूर्य और पृत्वी के बीच आ जाता है और सूर्य का प्रकाश पृत्वी तक नहीं पहुचता, यहां अमावस्या के दिन होता है, चंद्र ग्रहन, लून इक्वेटर से उत्तर या दक्षन में मापने के लिए अक्षांच का उप्योग किया जाता है। पृत्वी 360 डिगरी देशांतर पर फैली होती है और 24 घंटों में एक चक्कर पूरा करती है आता हर 15 डिगरी देशांतर पर एक घंटे का अंतर होता है। अंतराश्ट्रिय समय रेखा 180 डिगरी देशांतर पर स्थित है। यहां रेखा पृत्वी पर तिथी परिवर्तन के लिए जिम्मेदार है। जब कोई व्यक्ति इस रेखा को पूर्व से पश्चिम की और पार करता है तो एक दिन घटा दिया जाता है और पश्चिम से पूर्व की और पार करने पर एक दिन जोड़ दिया जाता है। साथ, पृत्वी की आंतरिक संगचना, Internal Structure of Earth, पृत्वी की आंतरिक संगचना तीन मुख्य भागों में विभाजित है, भूप्तिल, क्रस्ट, यहां पृत्वी का सबसे उपरी ठोस भाग है, जिसकी मोटाई आस्तन 35 किलोमीटर है। मृदुत्व, Mantle, यहां भूप्तिल के नीचे का भाग है और लगभग 2900 किलोमीटर तक फैला है। इसमें मैगमा पाया जाता है। कोर, को, यहां पृत्वी का सबसे अंदरूनी भाग है, जो बाहरी कोर, तरल और आंतरिक कोर, थोस में विभाजित होता है। आंतरिक कोर में मुख्यता लोहा और निकेल होते हैं। पृत्वी की चट्टाने, Rocks of the Earth, चट्टानों को उनके निर्मान के आधार पर तीन प्रकारों में विभाजित किया जाता है। 9. भूकम, Earthquake, भूकम पृत्वी की सत्या के अचानक कमपन को कहते हैं, जो टेक्टोनिक प्लेटों के हिलने, ज्वाला मुखिया गतिविधी या मानव गतिविधियों के कारण होता है। ट्वी की सथा पर निकलती है। सक्रिय ज्वाला मुखी, ये च्वाला मुखी सम्यस्मय पर विस्फोट करते रहते हैं, जैसे माउंट एटना। झाल झाल झाल